Hindidecoded चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ये जो भाषा कोश होते हैं ये एक भाषा के हो सकते हैं या फिर एक से अधिक भाषाओं के भी हो सकते हैं। जिस कोश में किसी एक भाषा के शब्दों, मुहावरों एवं लोकोक्तियों को आकार आदि क्रम से रखते हुए विभिन्न अर्थ दिए जाते हैं, उन्हें ही हम भाषा कोश कहते हैं। तो दोस्तों, आज के अध्याय में हम भाषा कोश के अंतर्गत आने वाले कुछ विशेष कोशों जैसे शब्दकोश, शब्द परिवार, परिवार कोश आदि के विषय में जानेंगे कि ये क्या होते हैं और ये इनके बारे में आज के अध्याय में हम विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं आज के अध्याय में हम भाषा कोश और भाषा कोश के अंतर्गत आने वाले विभिन्न प्रकार के कोशों के बारे में जानकारी। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं भाषा कोश होता क्या है। दोस्तों, भाषा कोश मुख्यतः है एक भाषा कोश, द्विभाषा कोश और अनेक भाषा कोश। ये तीन प्रकार के होते हैं, जैसे जिसमें एक ही भाषा के होते हैं, कुछ कोश ऐसे होते हैं जो दो भाषा के होते हैं और कुछ होते हैं अनेक भाषा के। तो जिन कोशों में स्रोत भाषा और स्पष्टीकरण की भाषा एक होती है उन्हें हम एक भाषा कोश कहते हैं, जैसे कि हिंदी शब्द सागर या मानक कोश। इसमें हमें हिंदी के ही शब्द होते हैं, हिंदी में ही अर्थ होते हैं, तो ये एक भाषा कोश कहलाते हैं। तथा संस्कृत में है शब्द कल्प, कल्पद्रुम एवं ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी, ये अंग्रेजी भाषा के कोश हैं जिसमें इंग्लिश के इंग्लिश के शब्द और इंग्लिश के ही अर्थ और संस्कृत में भी इसी तरह से है। जिन कोशों की स्रोत भाषा और स्पष्टीकरण की भाषा अलग अलग हो उन्हें द्विभाषी कोश कहा जाता है, जैसे मोनियार विलियम्स के संस्कृत इंग्लिश और इंग्लिश संस्कृत कोश, यानी कि जिसमें इंग्लिश में लिखा है, अंग्रेजी भाषा में लिखा है और अर्थ किसी और भाषा में जैसे हिंदी में है या संस्कृत में है, या संस्कृत भाषा के शब्दों के अर्थ अंग्रेजी में है, उन्हें हम कहते हैं द्विभाषीय कोश। हरदेव पहाड़ी के अंग्रेजी हिंदी कोश द्विभाषीय कोश के अंतर्गत ही आते हैं। और जिन कोशों में शब्द स्रोत तो एक भाषा में होता है किंतु उनका स्पष्टीकरण अनेक भाषाओं में किया जाता है, यानी कि एक शब्द को कई भाषाओं में उसके अर्थ बताए जाते हैं, उन्हें हम कहते हैं अनेक भाषी कोश, अनेक भाषा कोश। जैसे टर्नर की नेपाली डिक्शनरी, ये अनेक भाषी कोश ही कहलाएगा। चलिए दोस्तों, अब हम जानते हैं इसके आगे भाषा कोश के अंतर्गत ही शब्दकोश, शब्द परिवार कोश, पर्यायवाची कोश, सूक्ति कोश, लोकोक्ति मुहावरा कोश, लोक भाषा कोश, प्रयोग कोश आदि आते हैं। अब हम इनके संक्षिप्त विवरण को जान लेते हैं। शब्द कोश, दोस्तों, जिस कोश में किसी भाषा में प्रयुक्त शब्दों का संग्रह करके उनका अर्थ और व्याख्या प्रस्तुत की जाती है, उसे शब्दकोश कहते हैं। यानी कि किसी भी भाषा में प्रयोग होने वाले शब्दों, शब्द, फिर उनके अर्थ और उनका वाक्य प्रयोग किया जाता है, उन्हें शब्दकोश कहते हैं। इस प्रकार के कोशों के लिए विशेष रूप से कोशाकार, कोशकार जो होते हैं वो साहित्य को अपना आधार बनाते हैं। दूसरा शब्द परिवार कोश, यानी कि जिस कोश में किसी एक भाषा में पाए जाने वाले आधार शब्दों को वर्णों के अनुसार संग्रह करके उनका विवेचन किया जाता है, उसे शब्द परिवार कोश कहते हैं। और ऐसे कोशों में आधार शब्दों के द्वारा विकसित होने वाले सभी रूपों को कोश में अनेक अलग-अलग अर्थ के साथ प्रस्तुत किया जाता है। जैसे मैं उदाहरण आपको बता रही हूँ, चार शब्द के आधार पर कुछ शब्द बनते हैं, विचार, आचार, दुराचार, प्रचार आदि शब्द। तो क्या करते हैं कि उनके अर्थ, उनके अर्थ उसमें लिखे होते हैं। चार से बनने वाले पहले आचार, विचार जो भी हैं, उनके अर्थ उसके परिवार, शब्द परिवार कोश के अंतर्गत ही प्रस्तुत किए जाते हैं। और इसी प्रकार एक उदाहरण और है, हार शब्द के अनुहार, विहार, आहार, उपहार, संहार आदि सबके अर्थ आपको इस तरह के कोश में मिल जाएंगे। ऐसे कोश शब्द की मूल प्रकृति और उसके प्रत्यय की जानकारी के लिए काफी उपयोगी सहायक, मतलब काफी उपयोगी होते हैं। अगला है पर्यायवाची कोश। इस कोश में किसी भाषा के शब्दों के पर्यायवाची शब्दों का संग्रह करके उनका विवेचन किया जाता है, यानी कि उन्हें विस्तार पूर्वक बताया जाता है। किसी एक शब्द में अनेक पर्यायवाची होने पर भी उन सभी शब्दों के अर्थ में भिन्नता होती है। दोस्तों, कभी भी कोई भी दो शब्द एक ही अर्थ को प्रकट नहीं करते, उनमें चाहे आंशिक रूप से ही होता है लेकिन अंतर जरूर होता है। उनके गुण धर्म में अंतर हमें देखने को मिलता ही है। जैसे है, अब जैसे नदी का पर्यायवाची शब्द हुए सरिता, शैलजा, ये इसके पर्यायवाची हैं, किंतु इनके अर्थ विशेष आंतरिक शक्ति के परिचायक है। जैसे नाद से बना नदी है और प्रसरण शीतलता के कारण जब शीतलता बढ़ती है तो उसको हम सरिता कह देते हैं, और जब वो पर्वत से निकलती है तो वह शैलजा है। यानी कि आंशिक रूप से ही सही, लेकिन आप उसमें देख रहे हैं कि अर्थ में अंतर है। ऐसे ये सब शब्द, ये जो शब्द होते हैं ये मिलते हैं पर्यायवाची कोश में आपको। सूक्ति कोश भारतीय भाषा साहित्य एक विशाल परिवार की भांति है। संस्कृत साहित्य की विभिन्न विधाओं में नीति परक संदेशों के कारण उनका महत्व आज भी बना हुआ है। इसी प्रकार संस्कृत, पाली, प्राकृतिक, प्राकृत हिंदी भाषा में समाहित विभिन्न संदेशात्मक सूक्तियों को संग्रहित कर उनका विवेचन जिस कोश में किया जाता है उसे सूक्ति कोश कहते हैं। इस कोश में सूक्तियों के मूल स्थान का उल्लेख भी किया जाता है कि ये जो सूक्ति है वो किस पाली से आई, प्राकृत भाषा से किससे आई, इन सब का भी इसमें उल्लेख किया जाता है और इन्हें सूक्ति कोश कहते हैं। अगला है लोकोक्ति और मुहावरा कोश।
भाषा की प्राणवन शक्ति के रूप में लोकोक्ति और मुहावरों का प्रयोग हमेशा से हम देखते हैं, सदियों से होता आ रहा है। इसके प्रयोग से किसी विशेष अर्थ का ध्वनन किया जाता है और जिस कोश में किसी भाषा के मुहावरों एवं लोकोक्तियों का वर्णानुक्रम से संग्रह कर उनका विवेचन किया जाता है, उनके बारे में विस्तार से समझाया जाता है, उनकी व्याख्याओं और उनके प्रयोगों को भी प्रस्तुत किया जाता है, उन्हें हम लोकोक्ति मुहावरा कोश कहते हैं। प्रयोग कोश, दोस्तों इस कोश के अंतर्गत किसी भाषा के शब्दों एवं उनके प्रयोगों में निहित अर्थ का सही प्रकार से संकलन एवं प्रयोग संबंधी रूपों का विवेचन किया जाता है, उन्हें हम प्रयोग कोश कहते हैं। ऐसे कोश क्यों महत्वपूर्ण हैं? जैसे एक ही एक जैसे प्रतीत होने वाले शब्दों के अनुचित प्रयोग से भाषा का स्वरूप शिथिल हो जाता है। इसी शिथिलता को रोकने के लिए प्रयोग कोश सार्थक भूमिका निभाते हैं। अब जैसे कल्याण और मंगल शब्द है, इनके थोड़ा बहुत फर्क है लेकिन फर्क है। आमंत्रण और निमंत्रण, आरंभ और प्रारंभ, आलोचना और समीक्षा, ये सब जो शब्द हैं ये अर्थ की दृष्टि से एक जैसे ही हमें प्रतीत होते हैं, लेकिन जब हमें इनका वांछित प्रयोग करना है, उसका प्रयोग हमें कहाँ देखने सही से मिलेगा हमें, ये हमें मिलेगा प्रयोग कोश में, क्योंकि प्रयोग कोश इनके छोटे-छोटे अंतर को भी प्रयोग कर, अपने कोश में इनका अर्थ लिखते हैं। इसलिए प्रयोग कोश इस तरह के शब्दों के अर्थ को समझाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अगला है लोक भाषा कोश, यानी कि जिस कोश में किसी लोक भाषा की विशिष्ट शब्दावली एवं उसके प्रयोगों की व्यवस्था को वर्णन एवं अनुकरण से प्रस्तुत किया जाता है, उसे लोक भाषा कोश कहते हैं। किसी एक जगह की में एक, एक जगह में प्रयोग होने वाले शब्दों को लोक भाषा, जो लोकभाषी शब्द होते हैं, उनका प्रयोग इस कोश में किया जाता है। ऐसे कोश किसी विशिष्ट गति की सामूहिक चेतना को पूर्णतः उभारने में सक्षम होते हैं और इनसे उस लोक भाषा के साहित्य को गहराई से समझा जा सकता है। इंतरभाषा, इंतरभाषा भाषियों के लिए शोध परक रूप में कुछ ऐसे कुछ विशेष कोश हो सकते हैं। तो दोस्तों ये हमने जाना आज के अध्याय में भाषा, जो ये भाषा विज्ञान है, भाषा कोश के बारे में कि भाषा कोश के अंतर्गत शब्द कोश, प्रयोग कोश, लोकोक्ति, मुहावरा कोश, ये जितने भी कोश आते हैं इनके विषय में आज के अध्याय में हमने जाना। इस हिंदी भाषा के और भी प्रमुख विषयों पर हम आगे के अध्याय में समय-समय पर चर्चा करते रहेंगे। पर दोस्तों उसको सुनने के लिए आपको मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना होगा। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।